आज के विषय पे आते हैं कि ये रसोई गैस का सिलेंडर जो 2014 में 500 के अंदर था, वो आज 1100 के पार कैसे पहुंच गया? इसका क्या गणित है? उसका गणित मैं आपके सामने लेके आया हूं और ये भारत सरकार का आंकड़ा है। ये ये जो टेबल है ये मेरी बनाई हुई नहीं है, ये भारत सरकार के पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा बनाई गई टेबल है। और ये टेबल क्या कहती है? ये टेबल ये कहती है कि 2004-5 से लेके 2013-14 के बीच जो एलपीजी पर सब्सिडी है वो टोटल दो लाख चौदह हजार करोड़ भारत सरकार ने दी। कितनी? 10 साल में दो लाख चौदह हजार करोड़। क्यों दी? ताकि रसोई गैस के दाम 500 के बाहर नहीं जा पाए। ऐसा नहीं है, उस समय के जो, जो गैस जो हम बाहर के देशों से मंगवाते थे उसके अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमतें आज से ज्यादा थी, पर उसको हमने बाहर 500 के बाहर नहीं जाने दिया, क्योंकि दो लाख चौदह हजार करोड़ रुपए की 2003-4 से लेके 13-14 के बीच सब्सिडी दी। मोदी सरकार ने क्या किया आपको पता है? पिछले 9 साल पे सब्सिडी दी है कुल मिला के छत्तीस हजार पांच सौ करोड़ रुपया। दो लाख चौदह हजार, छत्तीस हजार पांच सौ करोड़ रुपया। और ज्यादा सवाल पूछो तो बोले सिलेंडर लो, गैस भरवाओ, उज्ज्वला स्कीम है। अरे उज्ज्वला स्कीम, स्कीम में दूसरा सिलेंडर भरवाए तो भरवाए कैसे? और यहीं पे, यहीं पे लूट नहीं रुकी है। आपको जान के ताज्जुब होगा कि घरेलू एलपीजी पर मोदी जी 5% जीएसटी भी लेते हैं और कॉमर्शियल गैस सिलेंडर पे 18% जीएसटी लेते हैं, 18%। आप सोचे साहब कॉमर्शियल से हमारा क्या लेना देना? अरे अभी होली पे कुछ मिठाई लाएंगे, कुछ नमकीन लाएंगे, वो कौन बनाएगा? वो बनाएगा कोई हमारे घर के पास वाला हलवाई या मिष्टान की दुकान, वो तो कॉमर्शियल गैस सिलेंडर यूज कर रहा है। तो आप ना मीठा खाओ, ना नमकीन खाओ, ना मसाले खाओ, ना आटा खाओ, ना, <clears throat> ना, ना दूध का सेवन करो। और ये सब करने के बाद एक और काम करना है, बोलना है thank you Modi ji. ये मोदी जी का मॉडल ऑफ इकोनॉमिक है।